हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको matar curry बनाने का बहुत ही अच्छा और आसान तरीका बताऊंगा। ये वीडियो को बगैर स्किप करे शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिए। देखिए मैंने टमाटर मटर ही ले लिया हूँ। देखिए इसमें थोड़ा मस्टर्ड ऑयल का यूज़ करता हूँ मैंने। देखिए इस तरीके से अपन, और इसमें डाल देंगे एक स्पून जीरा और एक पाँच पीस ड्राई चिल्ली और चॉप ऑनियन डाल के इसको अच्छा तरीके से मिक्स करें ताकि ये लाइट गोल्डन कलर ना आए, तब तक इसको फ्राई करनी है। देखिए इस तरीके से अभी इसमें अपन ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने के बाद थोड़ा सा मिला लीजिए। उसके बाद अपन मटर यूज़ कीजिए, फ्रेश मटर। देखिए इस तरीके से अपन मटर का यूज़ करनी है। इसको अच्छा तरीके से फ्राई कीजिए। देखिए इस तरीके से मटर को फ्राई करनी है। अभी इसको ढक्कन लगा दीजिए थोड़ा एक पाँच से दस मिनट के लिए। तब तक अपन क्या है टमाटर कटिंग करनी है। देखिए इस तरीके से अपन टमाटर को कटिंग कर लेते हैं। टमाटर को पीस नहीं डालनी चाहिए, इसको पेस्ट करके ऐड डालनी चाहिए। टमाटर मटर मसाला बहुत अच्छा तरीके से बनेगी। देखिए मैंने टमाटर को अच्छा तरीके से मिक्सी में पेस्ट कर लिया हूँ। इस तरीके से टमाटर को पेस्ट कर लेते हैं अच्छा तरीके से। तो देखिए अभी इसका दस मिनट भी हो चुका है, जब तक अपन इसको अच्छा तरीके से भून लिए। देखिए आधा तो पकने का लगा है, तो इस तरीके से अपन इसमें ऐड कर देते हैं। अभी इसमें नमक का ऐड करना है, स्वाद अनुसार एक स्पून नमक का ऐड कीजिए और एक स्पून कश्मीरी लाल मिर्ची ऐड कीजिए, एक स्पून धनिया पाउडर, एक स्पून जीरा पाउडर ऐड कीजिए, थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच इलायची पाउडर ऐड कीजिए, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला ऐड कीजिए, थोड़ा सा कसूरी मेथी ऐड कीजिए। इसमें काफ़ी सारा टेस्ट आएगा इसमें कसूरी मेथी डालने में। तो देखिए इसको अच्छा तरीके से मिला लीजिए बटनी को। तो देखिए इस तरीके से अपन मटर को मिला लेते हैं, आधा पकने लगे। अभी इसमें अपन डाल देंगे टमाटर पेस्ट, थोड़ा सा पानी मिला के इसमें ऐड कीजिए इस तरीके से। अभी इसको अच्छा तरीके से मिला लीजिए, तब तक के अच्छा मसाला नहीं मिलता है तब तक इसको मिला लेनी है। तो इस तरीके से अपन मटर मसाला करी बहुत अच्छा से बनाते। देखिए इस तरीके से अभी इसको ढक्कन लगा देना पाँच से दस मिनट के लिए, बहुत अच्छा तरीके से पकने लगेगा। देखिए आप इतना बढ़िया से हमारा मटर मसाला करी हो गया है। तो देखिए इस तरीके से अपन इसको चाहे तो आप रोटी के साथ खा सकते और चपाती के साथ खा सकते और राइस के साथ खा सकते। देखिए इस तरीके से अपन मटर मसाला करी इजी से बना सकते हैं, इतना परफेक्ट तरीके से ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रहेगी। तो देखिए एक बार आप भी ये वीडियो ज़रूर देखिए शुरू से लास्ट तक, बगैर स्किप करे एक बार बना के भी देखिए matar curry कैसे रहता है। तो देखिए ये वीडियो आपको पसंद आया तो एक लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। देखिए मटर का curry recipe. Thank you friends, next मिलते हैं नए वीडियो के साथ।